हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका InterviewClasses में। डिस्कस करेंगे अपनी worksheet नंबर 8, जिसके अंदर है अपना lesson number fifth, the hundred dresses part first. ठीक है ना। क्वेश्चन देखिए, वांडा वॉज, वांडा थी, कौन थी? रफ एंड नॉइजी और indisciplined and careless, very quiet and rarely said anything at all. तो बहुत ही शांत और कभी भी कुछ न कहने वाली। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, how many dresses did Wanda wear? Wanda ने कितनी ड्रेसेस पहनी, अ, पहनती थी? हाउ मैनी ड्रेसेस, तो आप कहेंगे ओनली वन। ठीक है। Who was Peggy's closest friend? Peggy की सबसे गहरी मित्र कौन थी? तो आप कहेंगे मैडी। ठीक है। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखिए, who won the contest for girls? Girls में कॉन्टेस्ट कौन जीता? वांडा पेंट्रोस्की। ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब आपको ये पैसेज पढ़ना है, ठीक है ना। आप पैसेज आराम से वीडियो को पॉज करके पढ़िएगा, इसके हम है ना आंसर डिस्कस करते हैं। ठीक है। What showed that Peggy and Maddie wait for Wanda? क्या दिखाता है कि पैगी और मैडी थी ना, वो वांडा का वेट करती थी। तो Wanda had made them late to school. Wanda ने एक दिन उनको लेट करवा दिया था। कैसे? क्योंकि वो रास्ते में वांडा का वेट कर रही थी, वांडा आई नहीं, फिर थक हार के कि आ नहीं रही, स्कूल गई, तब तक लेट हो गई। They had waited for her to have some fun with her, क्योंकि वो उसका मजाक उड़ाने के लिए वेट कर रही थी। तो ये लाइन दिखाती कि वो उनका वेट करती थी। Why did Peggy and Maddie wait for Wanda? क्यों वेट करते थे? They wanted to have some fun with her. ठीक है, विद वांडा या हर कुछ भी बोलो, ठीक है ना। तो उसका मजाक उड़ाने के लिए। Why did Wanda make Peggy and Maddie late for school? तीनों क्वेश्चन एक ही हैं, कहने का मतलब। Wanda hadn't come to school and they were waiting for Wanda to make fun of her. ठीक है ना। अगला देखिए, आपको यूज़ करना है विच, हु, हुज और वेयर का। तो देखिए कैसे यूज़ करेंगे। The food non living thing है, मतलब निर्जीव चीज़ों के लिए विच का यूज़ होता है। Is cooked by my mother taste much better. तो द फूड विच, खाना जो मेरी माँ ने बनाया, ठीक है। Children work hard always, children who work hard always, बच्चे जो मदद, अम, बहुत वर्क हार्ड कर रहे हैं हमेशा पास होने के लिए, ठीक है ना। The girl dash brother is a doctor is my friend. तो द गर्ल हुज ब्रदर, जिसका भाई, ठीक है ना। और जब भी प्लेस आ जाए, जगह आ जाए, तो आप हमेशा वेयर भरते हैं, ठीक है ना। This is the school where I read, जहाँ मैं पढ़ा था, ठीक है ना। चलिए, जहाँ जहाँ मैं पढ़ता हूँ, ठीक है। अब मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए शानदार ढंग से पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।